नहीं है, बोलता तो वो कभी कांग्रेस के खिलाफ भी नहीं है, वो तो राष्ट्र के लिए बोलता है और राष्ट्र विरोधियों के खिलाफ बोलता है। अब वो राष्ट्र विरोधी कोई भाजपाई हो तो उसको भी बुरा लगेगा, कोई कांग्रेसी हो तो उसको बुरा लगेगा, कोई सपाई हो तो उसको बुरा लगेगा, कोई ममता बनर्जी का आदमी हो तो उसका बुरा लगेगा। तो वो वो पॉलिटिकली तो कुछ बोलता ही नहीं है, वो तो पैट्रियोटिकली बोलता है, ये समझने की जरूरत है, ठीक। और जो उसकी गिरफ्तारी है वो पॉलिटिकल षड्यंत्र बिल्कुल भी नहीं है। वो मैं बार बार कह रहा हूं, उसके इर्द गिर्द घूमने वालों का जो वो है ना, उनका करेक्टर और उनका टारगेट, वो उनकी वजह से फंस गया, ठीक। पॉलिटिकल इंपैक्ट की वजह से वो बहुत जल्दी बाहर आएगा, ठीक। और जैसे कुछ लोग कह रहे हैं तो उनसे नाराज होने की जरूरत नहीं है, वो यार छोटे बालक हैं। वो लोग जो कह रहे हैं कि बीजेपी को बीजेपी ने करवाया या बीजेपी हेल्प नहीं कर रही, ये नहीं कर रही, वो नहीं कर रही, तो उनको इतनी समझ नहीं है अभी कि बीजेपी हेल्प करे ना करे, बीजेपी शांत है, यही बहुत बड़ी हेल्प है वो, क्योंकि वो पावर में है। घर में जैसे आपके पिताजी होते हैं, अगर किसी मुद्दे पे शांत हो जाए तो वो भी बहुत बड़ा सपोर्ट हो जाता है आपका। वो बेशक ये ना कहें कि हाँ बेटा ये कर दो, लेकिन अगर वो मना नहीं कर रहे हैं तो भी आपका समर्थन हो जाता है कि पापा ने मना तो नहीं किया। तो ऐसे ही अब पावर की बात होती है कि अभी देश में पावर में है तो भाजपा कहीं खिलाफत तो कर ही नहीं रही, ना छोटा कोई नेता कर रहा ना बड़ा कोई नेता कर रहा। पॉलिटिकल चूंकि उनके जवाब पॉलिटिकल होते हैं तो वो ये कह देते हैं कि इस मामले पे मैं कुछ अपनी बात नहीं रखना चाहता और ये कोर्ट का मामला है, कोर्ट डिसाइड करेगा कौन गलत है कौन सही है। लेकिन ये जरूर मैं मानूंगा कि एक इंस्पेक्टर की गलती की वजह से, हालांकि बाद में उसके साथ उस जो होना चाहिए था वो उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने किया, कि एक ऐसी मेनका महिला, मेनका गांधी जिनका नाम है, और चूंकि वरुण गांधी भाजपा के सांसद हैं, लेकिन इस बार तो मतलब वो सांसद क्या भाजपा से सभासद भी नहीं रहेंगे, पार्षद भी नहीं रहेंगे, उनके कहने पे आपने उनके दबाव में आके रात में तीन बजे या चार बजे क्यों एफआईआर दर्ज की? ये एक मिस्टेक जरूर हुई थी, ठीक है। और मिस्टेक एफआईआर हो भी गई थी तो उसमें नामजद क्यों की, ये एक गलती हो गई। लेकिन मैंने बताया ना, वो सरकारी कागज है, वो बन गया तो बन गया, अब जांच होगी, जांच होगी तभी निकलेगा। अब मेनका गांधी है, पूर्व में बड़ा नाम था, ठीक। और मेनका, आप समझिए, मैंने अभी आपको क्या बताया कि ये जो जेल हुई है, ठीक है। ये मैं मानता हूं कि जितने भी घंटे, जितने भी मिनट elvish जेल में रहेगा, पर्सनली उसके लिए थोड़ा मुश्किल है, ठीक है ना। मैं मतलब मैं तो आपको ये भी बता सकता हूं कि आज elvish ने मसूर की दाल खाई है, ठीक। लेकिन आपको एक बात जरूर समझना पड़ेगा कि।